हेलो विद्यार्थियों, आज कक्षा दस हिंदी कोर्स बी स्पर्श पाठ्य पुस्तक का दूसरा पाठ मीरा के पद। विद्यार्थियों, मीराबाई का जन्म राजस्थान के जोधपुर के पास सन 1503 में माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि मीराबाई का जीवन दुखों से भरा था, दुखों से परिपूर्ण उनका जीवन था। बाल्यावस्था में उनकी माता का देहांत हो गया और कुछ समय बाद उनकी शादी हुई तो शादी के बाद उनके पिताजी का भी और उनके कुछ ही अल्प समय काल में ही उनके पति का देहांत हो गया। कुछ समय बाद उनके ससुर का भी देहांत हो गया। यानी कि उनके जीवन में एक के बाद एक दुख ही दुख आए। तो जब ज़्यादा दुख आते विद्यार्थियों, तब व्यक्ति टूट जाता है। तो मीराबाई भी जो है उसी दुख में टूट करके उनके जीवन में वैराग्य का उदय हुआ, वैराग्य जागृत हो गया उनके जीवन में और वो जो है घर बार छोड़ करके वृंदावन में चली गई और वृंदावन में जाने के जाने के बाद वहाँ जाके वे कृष्ण भक्ति में लीन हो गई। कृष्ण भक्ति में लीन होकर के उन्होंने वहीं जो है अपना डेरा डाल दिया और वहीं उन्होंने जो है साधना की प्रभु की। सब कुछ प्रभु को ही अपना मान लिया और उन्होंने वहाँ जाके बहुत सारे दोहों की, बहुत सारे पदों की रचना की है, जिनको मीरा के पद करके हम बहुत सारे पद मीरा के बहुत सारे संग्रह उनके आज मिलते हैं। तो आइए यहाँ पर थोड़ा सा उसका अंश यहाँ पर दिया गया है, उनको पढ़ते हैं, समझने का प्रयास करते हैं। पहला पद है, हरि आप हरो जन री भीर, द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर, भगत कारण रूप नरहरि धरियो आप शरीर, बूढ़त गजराज राख्यो काटी कुंजर पीर, दासी मीरा लाल गिरधर हरो म्हारी भीर। तो इस पद के माध्यम से मीराबाई ने जो है वो प्रभु को अपना सर्वस्व न्यौछावर करने को तैयार हैं, सब कुछ देने को तैयार हैं। वो अपने आराध्य श्री कृष्ण के कारण जो है वो कहती हैं कि हरि आप हरो जन री भीर, हे हरि आप जो है जन री लोगों की भीड़ दुख पीड़ा हरो, उसका हरण करो, उसको दूर करो। हे हरि, हे कृष्ण, आप जो है लोगों की पीड़ा को हरो।
द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर। द्रौपदी का चीर हरण सभी ने सुना होगा, दुशासन के द्वारा जो किया गया था। तो कहते हैं कि जब द्रौपदी संकट में थी, उसने आपको पुकारा और जो है उसकी आपने लाज रखी, उस चीर को, साड़ी को अनंत काल तक बड़ा करके श्री कृष्ण ने उस साड़ी को इतना बड़ा कर दिया कि दुशासन साड़ी खींचता गया और साड़ी का ढेर लगता गया और साड़ी खत्म नहीं हुई। तो जो है दुशासन कहता है कि नारी पीछे सारी है कि सारी पीछे नारी है, नारी है कि सारी है कि सारी है कि नारी है। संदेह अलंकार इसमें है कि समझ नहीं आता उसके कि भाई इतनी बड़ी, इतना ढेर लग गया, पूरा जो है पंडाल भर गया और तब भी जो है साड़ी ख़त्म नहीं हो रही है। तो इस प्रकार से आपने द्रौपदी की लाज रखी, उस साड़ी को बढ़ा करके, उस चीर को, वस्त्र को बढ़ा करके। भगत कारण रूप नरहरि, भगत के कारण भक्त प्रहलाद, आपने सुना होगा कि प्रहलाद जो है भगवान विष्णु का बहुत बड़ा भक्त था, परंतु प्रहलाद के पिता हिरण्यकश्यपु भगवान से बहुत नफरत करते थे। तो उन्होंने जो है अपने पुत्र को भगवान के प्रति मोहित देखकर मारने के लिए खंबे पर बांधा, तो वहाँ पर जो है भगवान ने नरहरि नरसिंह का रूप धारण करके जो है धरियो आप शरीर, भगत के कारण आपने जो है नरसिंह का रूप धारण किया और अपने भक्त की रक्षा की। बूढ़त गजराज राख्यो काटी कुंजर पीर। गजराज और कुंजर दोनों ही शब्दों का एक अर्थ है हाथी। बूढ़त, बूढ़े गजराज की आपने रक्षा की। जब गजराज को जो है ग्राह ने, मगरमच्छ ने पकड़ लिया उसका पैर, तो आपने जो है उसकी रक्षा करके काटी कुंजर पीर, उस कुंजर की, उस हाथी की भीड़ को आपने, उसके दुख को आपने दूर किया। मगरमच्छ के मुंह से उस, उसको बचा करके, उसकी रक्षा करके आपने उस गजराज की पीड़ा को दूर किया। दासी मीरा लाल गिरधर हरो मारी भीर। और मीराबाई कहती है कि हे गिरधर लाल, हम तो आपकी जो है एक दासी मीरा, मीरा दासी है और गिरधर लाल का अर्थ होता है स्वामी, गिरधर स्वामी है, श्री कृष्ण जो है स्वामी है, मीरा दासी है। तो हे हरि, आप जो है हमारी भीड़, हमारे दुख को हरण करो, हमारे दुख को हरो। दूसरा पद है श्याम माने चाकर राखो जी, गिरधारी लाला माने चाकर राखो जी। चाकर रहस्यूं बाग लगास्यूं, नित उठ दर्शन पास्यूं, बिंद्रावन की कुंज गली में गोविंद लीला गास्यूं। चाकरी में दर्शन पास्यूं, सुमिरण पास्यूं खर्ची, भाव भगति जागीर पास्यूं, तीनों बाता सरसी। मोर मुकुट पीताम्बर सोहे, गल बैजंती माला, बिंद्रावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला।
ऊंचा ऊंचा महल बनाव, बिच बिच राखूं बारी, सांवरियारा दर्शन पाऊं, पहर कुटुंबी साड़ी। आधी रात प्रभु दर्शन दीजियो, जमुना जीरे तीरा, मीरा रा प्रभु गिरधर नागर, हिवड़ो घड़ो अधीरा। वाह, दूसरे पद में मीराबाई कहती हैं, कितना सुंदर वर्णन किया है। देखिए जो है मीराबाई कहती हैं कि जो है हे प्रभु, हे श्याम, माने मुझे चाकर राखो जी। चाकर कहते हैं नौकर को। हे श्याम, आप मुझे अपना नौकर रख लो, आप मुझे अपनी सेविका बना लो, अपनी मुझे दासी बना लो आप। गिरधारी लाला, हे गिरधारी लाला, श्री कृष्ण से कह रही हैं, माने चाकर राखो जी, मुझे जो है आप नौकर रख लो, अपना चाकर रख लो मुझे। चाकर रहस्यूं बाग लगास्यूं, नित उठ दर्शन पास्यूं। क्या कह रही है, क्यों रख लो? चाकर रहस्यूं, चाकर रहूंगी तो, चाकर बनूंगी तो क्या करूंगी, बाग लगाऊंगी, बाग लगास्यूं। नित उठ दर्शन पास्यूं, और नित प्रतिदिन डेली उठकर जो है दर्शन पाऊंगी। नौकर रहकर आपके घर में मैं जो है बाग लगाऊंगी और बाग लगा करके आपके उसी बहाने रोज आपके दर्शन पाऊंगी उठ करके। वृंदावन की कुंज गली में, कुंज कहते हैं सकरी, एकदम नैरो, वृंदावन की सकरी गलियों में गोविंद लीला गास्यूं, और इस वृंदावन की संकरी गलियों में जा जा करके मैं आपकी लीला का बखान करूंगी, आपके गुणगान को लोगों को सुनाऊंगी, आपकी लीला गाऊंगी। चाकरी में दर्शन पास्यूं, सुमिरण पास्यूं खर्ची। चाकरी में क्या होगा, दर्शन पाऊंगी और सुमिरन पाऊंगी खर्च के लिए, यानी कि अपने इस जीवन को चलाने के लिए प्रभु नाम का आश्रय लूंगी, यानी कि उसको खर्ची। मीरा ने मीरा ने कहा कि जो है जो राम नाम है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। मीराबाई उसे कहती है कि वो धन है मेरे लिए, तो कहती है कि जो है मैं सुमिरन के रूप में खर्च यानी कि रुपया पाऊंगी अपने इस जीवन को, अपने इस आजीविका को चलाने के लिए। और भाव भगति जागीर, भाव भक्ति की मुझे जागीर मिल जाएगी, मुझे जो है प्रभु की भक्ति मिल जाएगी। ये तीनों बातें, ये तीनों चीज़ें जो है मेरे लिए एकदम सरसी, पवित्र हैं, शुद्ध हैं, बहुत अत्यावश्यक हैं।
आगे कहती हैं, अपने जो प्रभु हैं, जो गिरधर नागर श्री कृष्ण हैं, उनका स्वरूप का गुणगान करती है, उनकी जो है सुंदरता का बखान करती है, वो कैसे हैं? मोर मुकुट पीताम्बर सोहे, गल वैजंती माला। मोर मुकुट पीताम्बर सोहे, सुशोभित है। क्या सुशोभित है? माथे पे मोर मुकुट और तन पर पीताम्बर, पीले वस्त्र सुशोभित है और गले में बैजंती माला। वृंदावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला, वो मोहन मुरली वाला, मोहन जो सबके मन को हरण कर लेता है, सबके मन को मोह कर, मोह लेता है, ऐसा जो है वो क्या करते हैं? वृंदावन में धेनु चराते हैं, गाय चराने, गायों के ग्वाला जाते हैं। ऊंचा ऊंचा महल बनाऊं, बिच बिच राखूं बारी, और मैं क्या करूंगी? ऊंचा ऊंचे महल बनाऊंगी वृंदावन में, और बीच बीच में राखूं बारी, यानी कि बीच बीच में उनमें जो है खिड़कियां रखूंगी, झरोखे बनाऊंगी। सांवरियारा दर्शन पास्यूं, पहन कुटुंबी सारी, कुटुंबी साड़ी पहन करके, कुसुम्बी साड़ी पहन करके जो है मैं कौसम्बी के रंग की साड़ी पहन करके खूब सज धज के श्रृंगार करके उस सांवरिया के, उस श्री कृष्ण के दर्शन पाऊंगी, उसके दर्शन करूंगी। उन झरोखों से देख करके आधी रात प्रभु दर्शन दीजियो जमुना जी रे तीरा। जमुना जी, जमुना नदी है, उनके तीर में, उनके किनारे में हे प्रभु आप मुझे क्या करना, आधी रात को दर्शन देना। हे प्रभु आधी रात को आप मुझे यमुना जी के किनारे दर्शन देना। मीरा रा प्रभु गिरधर नागर हिवड़ो घणो अधीरा। कहती हैं कि मीराबाई कहती हैं, हे मेरे गिरधर नागर, हे मेरे प्रभु। मीराबाई ने श्री कृष्ण को जो है गिरधर नागर कहा, जो है आ हिवड़ो, हिवड़ो में यानी कि मेरा हृदय, हृदय में, मन में, घणो बहुत ज़्यादा, बहुत अधिक, घना कहते हैं बहुत अधिक मात्रा में, अधीरा यानी कि मेरा हृदय बहुत अधीर हो गया है, धैर्य मेरे अंदर बिल्कुल नहीं है, मैं बहुत जो है बिल्कुल जो है बेसब्र हो गई हूँ आपके दर्शन पाने के लिए। तो हे प्रभु, हे गिरधर नागर, आप मुझे दर्शन दे करके धन्य करो। आइए अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर दीजिए। पहले पद में मीरा ने हरि से अपनी पीड़ा हरने की विनती किस प्रकार की है? जो पहला पद हमने पढ़ा था, हरि आप हरो जनरी भीर, तो उसमें जो है मीरा ने हरि से अपनी पीड़ा हरने की विनती की है कि प्रभु जिस प्रकार आपने द्रौपदी का वस्त्र बढ़ाकर भरी सभा में उसकी लाज रखी, नरसिंह का रूप धारण करके हिरण्यकश्यप को मारकर प्रहलाद को बचाया, मगरमच्छ ने जब हाथी को अपने मुंह में ले लिया था तो उसे बचाया और पीड़ा भी हरी। हे प्रभु इसी तरह मुझे भी हर संकट से बचाकर पीड़ा मुक्त करो।
दूसरे पद में मीराबाई श्याम की चाकरी क्यों करना चाहती है, स्पष्ट कीजिए। जो दूसरा पद था श्याम माने चाकर राखो जी, तो चाकर वो क्यों रहना चाहती है, उन्होंने क्या बताया है इस बारे में? तो आंसर है, मीरा का हृदय कृष्ण के पास रहना चाहता है। उसे पाने के लिए इतना अधीर है कि वह उनकी सेविका बनना चाहती है। वह बाग बगीचे लगाना चाहती है जिसमें श्री कृष्ण घूमे, कुंज गलियों में कृष्ण की लीला के गीत गाए ताकि उनके नाम के स्मरण का लाभ उठा सके। इस प्रकार वह कृष्ण नाम, कृष्ण का नाम भाव भक्ति और स्मरण की जागीर अपने पास रखना चाहती है। प्रश्न नंबर तीन है, मीराबाई ने श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का सौंदर्य का वर्णन कैसे किया है? तो मीराबाई ने मोर मुकुट पीताम्बर सोहे गल वैजंती माला, जो हमने इस पद को पढ़ा था, मीरा ने कृष्ण के रूप सौंदर्य का वर्णन करते हुए कहा है कि उनके सिर पर मोर के पंखों का मुकुट है, वे पीले वस्त्र पहने हैं और गले में वैजंती फूलों की माला पहनी है। वे बांसुरी बजाते हुए गाय चराने चराते हैं और बहुत सुंदर लगते हैं। प्रश्न नंबर चार, मीराबाई की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। मीराबाई ने जो ये पद लिखे हैं इनकी भाषा शैली किस प्रकार की है? उत्तर है, मीराबाई की भाषा सरल, सहज और आम बोलचाल की भाषा है, जो राजस्थानी, ब्रज और गुजराती का मिश्रण है। पदावली कोमल, भावानुकूल व प्रभाव प्रवाहमयी है। पदों में भक्ति रस है तथा अनुप्रास, पुनरुक्ति प्रकाश, रूपक आदि अलंकारों का भी प्रयोग किया गया है। प्रश्न नंबर पाँच है, वे श्री कृष्ण को पाने के लिए क्या-क्या कार्य करने को तैयार हैं? उत्तर है, वे श्री कृष्ण को पाने के लिए अनेकों कार्य करने को तैयार है। वह सेवक बनकर उनकी सेवा कर उसके साथ रहना चाहती है। उनके विहार करने के लिए बाग बगीचे लगाना, लगाना चाहती है। विहार करने नहीं, घूमना। वृंदावन की गलियों में उनकी लीलाओं का गुणगान करना चाहती है। ऊंचे ऊंचे महलों में खिड़कियां बनवाना चाहती है ताकि आसानी से कृष्ण के दर्शन कर सके। कुसुम्बी रंग की साड़ी पहनकर आधी रात को कृष्ण से मिलकर उनके दर्शन करना चाहती है। आगे है ख, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। काव्य की सुंदरता को स्पष्ट करना है। हरि आप हरो जन री भीर, वाह, अनुप्रास अलंकार। द्रौपदी की लाज राखी आप बढ़ायो चीर, भगत कारण रूप नर हरि धरियो आप शरीर।
इस पद में मीरा ने कृष्ण के भक्तों पर कृपा दृष्टि रखने वाले रूप का वर्णन किया है। वे कहती हैं, हे हरि, जिस प्रकार आपने अपने भक्तजनों की पीड़ा हरी है, मेरी भी पीड़ा उसी प्रकार दूर करो। जिस प्रकार द्रौपदी का चीर बढ़ाकर प्रहलाद के लिए नरसिंह का रूप धारण कर आपने रक्षा की, उसी प्रकार मेरी भी रक्षा करो। इसकी भाषा ब्रज मिश्रित राजस्थानी है। राजस्थानी भाषा भी है और ब्रज भाषा भी है जो ब्रज क्षेत्र में बोली जाती है। र ध्वनि का बारंबार प्रयोग हुआ है तथा हरि शब्द में श्लेष अलंकार है। नंबर दो, बूढ़त गजराज राखियो काटी कुंजर पीर, दासी मीरा लाल गिरधर हरो मारी भीर। इन पंक्तियों में मीरा ने कृष्ण से अपने दुख दूर करने की प्रार्थना की है। हे भक्त वत्सल, जैसे डूबते गजराज को बचाया और उसकी रक्षा की, वैसे ही आपकी दासी मीरा प्रार्थना करती है कि उसकी पीड़ा दूर करो। इसमें दास्य भक्ति रस है, यानी कि भक्ति, जहाँ पर भक्ति की जाती है, भक्ति का वर्णन होता है, उसमें भक्ति रस होता है। भाषा ब्रज मिश्रित राजस्थानी, अनुप्रास अलंकार, भाषा सरल तथा सहज है। अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है, र र का अधिक बार प्रयोग किया गया, क शब्द की बार बार आवृत्ति की गई है, तो इस प्रकार से अनुप्रास अलंकार है। अगला है, चाकरी में दर्शन पास्यूं सुमिरण पास्यूं खर्ची, भाव भगति जागीर पास्यूं तीनों बाता सरसी। इसका काव्य सौंदर्य है। इसमें मीरा कृष्ण की चाकरी करने के लिए तैयार है, क्योंकि इससे वह उनके दर्शन, नाम स्मरण और भाव भक्ति पा सकती है। इससे इसमें दास्य भाव दर्शाया दर्शाया गया है, यानी कि दास का भाव, वो अपना नौकर, अपना चाकरी का भाव रखा है मीरा ने। भाषा ब्रज मिश्रित राजस्थानी है। अनुप्रास अलंकार, रूपक अलंकार और तुकांत शब्दों का प्रयोग भी किया गया है। खर्ची, सरसी जो है यहाँ पर तुकांत शब्द हैं, अनुप्रास अलंकार है, साथ में सुमिरन खर्ची यहाँ पर जो है रूपक अलंकार भी है। सुमिरन को ही खर्च बताया। धन्यवाद।